हेलो दोस्तों, मैं संदीप मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल S.M.CLASSES में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लेकर आया हूं और वो टॉपिक है गौस का प्रमेय एवं विद्युत विभव। तो आज का ये वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को ध्यान से देखेगा और पूरा देखेगा। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, वायु में स्थित एकांक धन आवेश से निकलने वाले संपूर्ण विद्युत फ्लक्स का मान होता है। तो आपको बता दें कि वायु में स्थित एकांक धनावेश से निकलने वाले संपूर्ण विद्युत फ्लक्स का जो मान होता है वन बाई इप्सिलॉन not के बराबर होता है। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी सही है। तो आप सभी ने Gauss theorem पढ़ा होगा, तो फाई बराबर होता है क्यू बाई इप्सिलॉन not. तो संपूर्ण धनावेश से निकलने वाला विद्युत फ्लक्स का मान वन बाई इप्सिलॉन not के बराबर होता है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर टू है, एक अविशिष्ट चालक की सतह से किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है। तो आपको बता दें कि सतह के किसी भी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता लंबवत होती है, यानी कि आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, एक आवेशित चालक का क्षेत्र आवेश का घनत्व सिग्मा है, इसके पास विद्युत क्षेत्र का मान होता है। तो आपको पता होगा कि पृष्ठ आवेश के घनत्व को हम सिग्मा से लिखते हैं और ये बराबर होता है प्रति एकांक क्षेत्रफल में पाए जाने वाले आवेश के। तो यहाँ पर क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन में पूछ रहा है कि आवेश घनत्व सिग्मा है, उसके पास विद्युत क्षेत्र का मान होता है। तो आपको बता दें कि विद्युत क्षेत्र ई बराबर होता है सिग्मा बाई इप्सिलॉन not. तो इस हिसाब से देखें तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर है, यदि गोले पर आवेश टेन माइक्रोकुलॉम है तो उसकी सतह पर विद्युतीय फ्लक्स है। तो फ्लक्स फाई बराबर होता है ई इंटू ए। तो जो ये एरिया है वो बराबर होता है फोर पाई आर स्क्वायर के, और ई बराबर क्या होता है Q by four pi epsilon naught R square. तो आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए one by four pi epsilon naught की वैल्यू होगी नाइन इंटू टेन के पावर नाइन। तो क्वेश्चन में देखेंगे तो क्यू की वैल्यू है टेन माइक्रोकुलाम, तो मल्टीप्लाई कर देंगे टेन इंटू टेन के पावर माइनस सिक्स का, और यहाँ पर बचा हुआ जो फोर पाई है उसका हम इसमें क्या करेंगे, गुणा कर देंगे। तो जब आप सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आएगा thirty six pi into ten के पावर फोर। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, द्रव की एक बूंद को आवेशित करने पर सिकुड़ने की प्रवृत्ति। तो आपको बताना है कि इसके सिकुड़ने की प्रवृत्ति बढ़ेगी, घटेगी, अपरिवर्तित रहेगी या इनमें से कोई नहीं होगा। तो आपको बता दें कि द्रव की बूंद को अगर हम आवेशित करते हैं तो उसके सिकुड़ने की प्रवृत्ति घटती है। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है गॉस के नियम के अनुसार। तो गॉस के अगर थ्योरम आपने पढ़ा है तो उसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए सही है। तो यह सही इसलिए है क्योंकि फाइव बराबर उन्होंने बोला था वन बाई इप्साइलन not गुना होता है टोटल चार्ज के। तो चार्ज क्या है? क्यू है। तो इसलिए आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए सही है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन है, एक बंद पृष्ठ के अंदर एक विद्युत द्विध्रुव स्थित है, बंद पृष्ठ के निर्गत कुल विद्युत फ्लक्स होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो विद्युत द्विध्रुव है वो अंदर है, तो जब अंदर होता है तो फ्लक्स जो होता है वो होता है जीरो। ठीक है, अंदर की तरफ फ्लक्स क्या होता है? जीरो। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर एट है, आर वन व are to त्रिज्याओं के दो चालक गोलों के पृष्ठों पर आवेशों के पृष्ठ घनत्व बराबर है, इनके पृष्ठों पर विभव का अनुपात होगा। तो इनके पृष्ठों पर जो विभव का अनुपात होगा वो होगा R one ratio R two, यानी कि आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन है, अनंत लंबाई के आवेशित बेलनाकार चालक की अक्ष से आर दूरी पर विद्युत क्षेत्र होगा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है। कैसे है आइए देखते हैं। तो विद्युत क्षेत्र ई बराबर होगा one by two pi epsilon naught lambda by R. तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है। ठीक है, आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन है, पी आघूर्ण वाला एक विद्युत द्विध्रुव तीव्रता वाले विद्युतीय क्षेत्र में रखा जाए तो उस पर लगने वाला टॉर्क होगा। तो टॉर्क बराबर क्या होगा? तो टॉर्क के लिए मैंने फार्मूला बताया है, टॉर्क बराबर होगा पी इंटू ई। तो याद रखिएगा ई क्रॉस पी नहीं करेंगे, पी क्रॉस ई कहेंगे क्योंकि ये वेक्टर है। वेक्टर प्रोडक्ट में ऐसा नहीं होता, स्केलर प्रोडक्ट होता तो उसमें चल जाता। तो इस हिसाब से देखें तो हमारा जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, यदि किसी खोखले गोली चालक को धन आवेशित किया जाए तो उसके भीतर का विभव होगा। तो जब हम खोखले गोलक के चालक को धन आवेशित करेंगे तो उसके भीतर का जो विभव होगा वो धनात्मक होगा और समरूप होगा। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, एक इलेक्ट्रॉन तथा एक प्रोटॉन एक दूसरे के समीप आ रहे हैं, इस निकाय की स्थितिज ऊर्जा क्या होगी? घटेगी, बढ़ेगी, अपरिवर्तित रहेगी या फिर अनिश्चित होगी? तो यहाँ पर हम देखेंगे कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन एक दूसरे के विपरीत आवेशित है। इलेक्ट्रॉन ऋण आवेशित और प्रोटॉन धन आवेशित है, इसलिए निकाय की जो स्थितिज ऊर्जा होगी वो घटेगी। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है। अगर दोनों इलेक्ट्रॉन ही होते तो वहाँ पर स्थिति ऊर्जा क्या होती? बढ़ जाती। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, एक इलेक्ट्रॉन को दूसरे इलेक्ट्रॉन की ओर लाने पर स्थितिज ऊर्जा होगी। तो अभी जो मैंने बात ऊपर बताई है वही बात यहाँ पर आ गई। तो जब हम दो इलेक्ट्रॉन को समीप लाएंगे तो उनकी जो स्थितिज ऊर्जा होगी वह बढ़ेगी। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, एक धनावेशित को निम्न विभव के क्षेत्र से उच्च विभव के क्षेत्र में ले जाया जाता है तो आवेश की स्थितिज ऊर्जा क्या होगी? बढ़ेगी, घटेगी, अपरिवर्तित रहेगी या फिर अनिश्चित होगी? तो जब हम लो से हाई की ओर जाते हैं तो वहाँ पर स्थितिज ऊर्जा बढ़ती है। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की। साबुन के एक बुलबुले को कुछ ऋण आवेश इसकी त्रिज्या पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यदि हम साबुन के एक बुलबुले को कुछ ऋण आवेश देते हैं तो इस, इसकी जो त्रिज्या होती है वो बढ़ती है। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, समविभवी पृष्ठ पर एक इलेक्ट्रॉन को एक बिंदु से दूसरे बिंदु पर विस्थापित करने में, तो आपको बताना है कि कार्य जो है वह कितना होगा। तो आपको बता दें कि यहाँ पर कोई कार्य नहीं होगा क्योंकि पृष्ठ जो है वो समविभवी है। अब यदि हम इसे एक बिंदु से दूसरे बिंदु पर ले जाएं तो हमें कोई कार्य करना नहीं होगा। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, यदि समरूप विद्युतीय क्षेत्र एक्स दिशा में हो तो समविभवी तल होगा। तो जब ये एक्स क्षेत्र में है तो वह किसमें होगा? वाई जेड तल में होगा। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है। अगला क्वेश्चन है, आवेशित खोखले गोलाकार चालक के केंद्र पर, तो किसी भी आवेशित खोखले गोलाकार चालक के केंद्र पर विद्युत जो क्षेत्र होता है वह शून्य होता है, परंतु विभव कभी शून्य नहीं होता। तो इस हिसाब से देखें तो हमारा जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है। अगला क्वेश्चन है, डिबाई मात्रक है, तो डिबाई मात्रक किसका होता है? विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है। तो विद्युत द्विध्रुव क्या होता है? दो समान आवेश होंगे परंतु विपरीत होते हैं और ये कुछ दूरी पर होते हैं, तो उस सिस्टम को हम बोलते हैं विद्युत द्विध्रुव। तो यदि हम आवेश को ले लें और उनके बीच की दूरी को ले लें तो उसे हम बोलते हैं विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, कूलाम का प्रमेय है। तो आपको बता दें कि क्यू बाई इप्सिलॉन not को हम कूलाम के प्रमेय के नाम से जानते हैं। जैसे कि हम क्यू बाई इप्सिलॉन not को गॉस प्रमेय के नाम से जानते हैं, उसी तरह सिग्मा बाई इप्सिलॉन not को हम कूलाम के प्रमेय के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा आज का पहला पार्ट। मिलते हैं अगले पार्ट में। आपको आज का वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं इस वीडियो के सेकंड पार्ट में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।